हाई गाईज मैं आपका दोस्त आपका होस्ट मिस्टर खान और आप देख रहे हैं डिजिटल वियार यूटूब चैनल तो दोस्तो हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमसे कमेंट किया है पूछाएं कि सर क्या हम Android की application को PC या laptop पे यूज कर सकते हैं चला सकते हैं तो दोस्तो answer है बिल्कुल चला सकते हैं और आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Android की application को कैसे आप अपनी PC या laptop पे चला सकते हैं यूज़ कर सकते हैं इससे फाइदा ये होने वाला है अगर आप Android की कोई अप्लिकेशन से वीडियो एडिट करते हैं और आपने लाइप्टोप या कम्प्योटर खरीद लिया है तो आप वीडियो एडिटिंग साफ्टियर को आप अपने लाइप्टोप पे या कम्प्योटर पे यूज़ कर पाएंगे और अपनी वीडियो को एज़ा Android फोन एडिट कर पाएंगे अगर आप यूज़ना चाहते तो बने रही इस वीडियो में और लास्ट तक देखिए इस वीडियो को तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दोस्तों Android की अप्लिकेशन को कम्प्योटर या लाप्रोफ सिस्टम पे यूज़ करने के लिए आपको कम्प्योटर में ठालना पड़ता है एक सौफ्ट्यूर वैसे मैं इसके लिए बहुत सारे सौफ्ट्यूर हैं लेकिन मैं आज आपको जो सौफ्ट्यूर बताऊंगा व की सौफ्ट्यूर की विब साइट भेंप यह एग पर यहां पे आपको डाउनलोड पर क्लीक कर शुका हूँ और यहोडिकेशन आपकर केंसील और इसे करता हूं मीनिवाइज और डेक्स्टॉप पर यह देखिए यह वाला सौफ्ट्वेर है जिसे अभी आपको डाउनलोड करना था अब इसे इंस्टॉल कर लेना है आपको अपनी कंप्योटर में चलिए इसे इंस्टॉल कर रहते हैं फटाफट तो यह देखिए फाइनली हमारा यह कंप्लीट हो गया यानि कि इंस्टॉल हो गया अब हम इसे कंप्लीट पर किलिक कर देते हैं और कट कर देते हैं इंस्टॉल होने का बाद यह देखिए यहां पर आ गया है और यह हमारे सामने ओपन हो गया यह नोगेट 7 पर काम कर रहा है यानि आप अप computer system में एक ऐसी software डाल ली है जो कि यह ड्वाला डिस्प्लेय यानि यह software जो ओपन करेंगे वह display हो गया android phone अब इसमें आप कोई भी android के application इंस्टॉल कर सकते हैं जिससे आप अपनी computer पर यूज कर सकते हैं और इससे आप अपने काम को और भी असान कर सकते हैं इसके बाद आपको एक email id देना पड़ेगा है जैसे की Google Play Store के आकाउन बनाते टाइम हम देते हैं अब यहां पर आपको email id डालके login कर लेना आज चलिए email id डालके login कर लेते हैं जैसे हम android phone में करते हैं वैसे यहां पर भी करना है तो यह देखिए सामने फाइनली हमारे पास open हो गया है android phone यूज करने का इंटरफेस computer का उपर अब देखिए दोस्तों यह आप्लिकेशन यह वाला blue stick और इसे login हो कर लिए हम जैसे आप इसे open करेंगे जैसे यह देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा यहां पर आपको android की कोई application को इंस्टाल करना है तो यहां पर प्लेश्टों पर क्लिक किजिए यहां पर आपको मिल जाता है गेम अगर आप इसे install करना चाहते इस पर click किजिए यह install हो जाता है अगर नहीं करना है तो फिर बैक कर सकते हैं आप इसको और और बाइक करने के बाद यहां पे आप सर्च कर सकते हैं जो भी Android की आपको अप्लिकेशन चाहिए जो चलिए हम यहां पे सर्च कर लेते हैं और यहां पे पीसी पे बीवाटसप चला सकते हैं नीचे यहां पे स्क्रॉल करेंगे यह बहुत सर्च करके आप यहां से कोई भी अप्लिकेशन को यूज कर पाएंगे और अंडॉइड का मजा अपनी कंप्यूटर सिस्टम पर भी ले सकते हैं बड़े स्क्रीन में तो यह थी वो टेक्निक जिसे आप किसी भी अंडॉइड आप को कंप्यूटर सिस्टम पर यूज कर सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करके जाएगा बिना लाइक किया मत जाएगा मिलते ह है किसी नेक्स रूडियो में तेंक यू फर वाचिंग दोस्तों है वन नाइस डे